7 टिशंबर पिछले 24 घंटा में उरिशा में most of the places में हलका से मद्धम बारिश हुआ है कुरापोर जलका कोथपाद में हाइस्ट बारिश हुआ है 64.0 mm उसका बाद कॉन्जाम जलका हिंजिली में 59.0 mm कुलाबिरा जर्शकुत जला में 57.6 mm भुबनेशर सीटी में बारिश हुआ है 22.1 mm और कॉल हमारा क्लावडिनेस का बाज़ से मैक्सिम टेंपरेचर और टेंपरेचर शाहब इक से 3-5 डिग्री तक most of the places में ही कम था और मिनिमम टेंपरेचर शाहब इक से 3-5 डिग्री जादा था भुबनेशर सीटी में काल मैक्सिम टेंपरेचर था 23.6 डिग्री सेलसियास अज सुभे मिनिमम टेंपरेचर हुआ है 18.8 डिग्री सेलसियास ये शाहब इक से हमारा मिनिमम टेंपरेचर शाहब इक से 3 डिग्री जादा है अभी फोर्कास्ट हमारा जो है नेक्स टोंटीफोर आवर्स में कुछ जलादेशा जाष्रीकुदा, बरागर, सम्बलपूत, देवगर, क्योंजार, मुहणोईफंज, भरषवर, भद्रग इसमें मेनी प्रेसस में हलका से मधम बारिश बाकी जिला में भी कुस-कुस ताना पर हलका से मधम बारिश नेक्स्ट निटीफर आवर्स में होने का चांसेस है फिर कल बारिश हमारा केवल एक दो जागा करके ही रहेगा उसका बाद फिर 9 दिसमबर से 13 दिसमबर तक सभी जाग में ड्राय विदर रहने का चांसेस है उनिशा में अभी minimum temperature जो है maximum temperature अभी cloudiness clear आने का बाद इंकेज कर जाएगा कल से और शाहविक स्थाना पर आजाएगा minimum temperature अभी अगला 2-3 दिन का अंदर most of the places में 35 दिग्र तक फॉल करने का चांसेस है इसका बाद से minimum temperature अभी शाहविक में आने का चांसेस है जैसे भोवनेशर सीटी में minimum temperature कल 17-18 का बीच में रहने का चांसेस है और maximum temperature आज 25 कल 28 degree Celsius का आसपास रहने का चांसेस है भोवनेशर सीटी में आज generally cloudless का रहेगा कुस कुस तान पर हलका बारिश का भी possibility है